IPL 2024 का 70 वर मुकाबला गुजराट टाइटन्स और पंजाब किंग्स के बीच खेला जाएगा ये मैच आज सारे साथ से एहमदाबाद के नरिंद मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा दोनों टीमें एक दूसरे का सामना करने के लिए तयार हैं इस बार शुमन गिल की कप्तान वाली गुजराट टाइटन्स और शिकरदवन की कप्तानी वाली पंजाब किंग्स के बीच टकर होनी है जहां शुमन गिल के सामने पंजाब के शेरों की चनोती होगी हाला कि ऐसी में पंजाब के लिए गुजराट को उसके घर में हराना आसान नहीं होगा गुजराट संराइजस हैदराबाद को हराया दूसरे तरफ पंचाब की इसकी बात करें तो टीम ने इस IPL सीजन के पहले ही मैच में जीत दर्श करके सीजन की शांदाज शुरुआत की लेकिन उसके बाद टीम को बैंगलॉर और लकनों से हार का सामना करना पड़ा पिछले मैच में पिजस हैदराबाद के किलाव शांदार जीत दर्श करने वाली गुजरात अपने पिलिंग लेवन में कोई बड़ा बदलाव नहीं करना चाहेगी रिद्धिमान सहा से टीम को एक बड़ी पारी की उमीद है गेनबाजी में अनुभवी उमेश शादाव राशित खान अच् प्रदर्शन अब तक तीनों ही मैचों में काफी नराशा जनक रहा है उनकी जगह रिशी धवन को मौका मिल सकता है अब तक पंचाब किंग्स की सबसे बड़ी समस्या मद्धेकरम का फ्लॉप होना रहा है ऐसे में जितेश शर्मा और लियाम लिविंग स्टोन जैसे बल्ले पंचाब किंग्स के बीच अब तक कुल तीन मुकाबले खेले गए हैं इस दोरान गुजरात ने दो बार जीत हासिल की है जबकि पंचाब किंग्स सिर्फ एक बार जीती है इन आकडों को देखनी के बाद गुजरात का पलब हरी नजर आ रहा है हाले कि गुजरात इस बार भी जीत हासिल कर सकती है क्योंकि यह मुकाबला उसके घर में ही खेला जाएगा लेकिन पंचाब भी जीतने की हर मुम्किन कोशिश करने वाली है जिससे यह मैच काफी रोमान्चक हो सकता है दोना टीमों की संभावित प्लेइंग 11 की बात करें तो गुजरात की संभावित प्लेइंग 11 में कप्तान शुम्मंगिल रिद्धिमान साहा केन विलियमसन डैविट मिलर विजय शंकर अजमतुल्ला उमरजई राहुल तेफ्तिया राशित खान उमेश यादव दर्शन नालकंडे मोई शर्मा पंचाब की संभावित प्लेइंग 11 में कप्तान शिकर्धव जोनी ब्रस्टो फिर्व सिम्रन सिन जितेश शर्मा सिकंदर रजा सैमकरन शंशाक सिन हर्प्रीद बरार कगी सो रबाड़ा रहुल चहर अर्शदीब सिन